नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रजनीश, स्वागत करता हूं आपका हमारे YouTube channel connecting India Exim solution में। दोस्तों, connecting India Exim solution India का एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिस पे आपको Export import से रिलेटेड सारी जानकारी जो है डिटेल में समझाई जाती है कि India से Export कैसे करें, India में इंपोर्ट कैसे करें, उसका प्रोसीजर क्या है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट आपको बनाने रहते हैं, किस तरीके से मार्केटिंग करके बायर फाइंडिंग आपको करना है, इन सारी चीज़ों के बारे में जानकारी जो है आपको हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से प्रोवाइड कराई जाती है। तो इसी के साथ मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को Subscribe करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको हमारे आगे आने वाले वीडियोज के नोटिफिकेशन मिलते रहें। दोस्तों, वीडियो में बढ़ते आगे बात कर लेते हैं India से silk और silk से बने प्रोडक्ट Export करने के बारे में। तो दोस्तों, India जो है silk का काफी अच्छा Export करता है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि India से silk और silk प्रोडक्ट कैसे Export किए जाएं, किन कंट्रीज में Export किया जाए, India कितना Export करता है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट बनाने रहेंगे और Export का पूरा प्रोसीजर क्या रहता है। तो आप वीडियो को एंड तक देखें जिससे आपको कंप्लीटली समझ में आए कि India से silk का और silk से बने प्रोडक्ट का Export किस तरीके से किया जाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, भारत जो है चाइना के बाद सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसिंग कंट्री है silk की, जिसमें silk की चारों किस्मों का प्रोडक्शन होता है। जो प्राकृतिक किस्में होती है उसके चारों किस्मों का जो प्रोडक्शन जो है आपके India में होता है। silk के चैप्टर की बात करें तो 50 चैप्टर के अंदर यह आता है और कुछ प्रोडक्ट जो है 57 चैप्टर के अंदर, जैसे silk के कारपेट होते हैं वो भी इसके अंदर आते हैं। तो silk का जो प्रोडक्शन होता है डिफरेंट डिफरेंट टाइप के जो ट्रीज होते हैं, जैसे शहतूत का ट्री हो गया या गुलर के पेड़ हो गए, पलाश के पेड़ हो गए, उनके ऊपर जो है रेशम के कीट का पालन किया जाता है, वहां से जो है silk का प्रोडक्शन होता है। फिर वहां से जो silk का प्रोडक्शन होता है उसको लेके उसको साफ कर किया जाता है, उससे सूत काटा जाता है और उसके बाद कपड़े बुनने की प्रोसीजर रहती है। तो इस तरीके से silk का प्रोडक्शन जो है बहुत स्पेसिफिक तरीके से किया जाता है और एक नेचुरल silk मामले में India बहुत अच्छा अभी कर रहा है और बहुत अच्छा नेचुरल silk जो है India से Export भी किया जा रहा है। तो इसके जो चैप्टर मैंने आपको बताया कि 50 में भी होता है, 57 में भी होता है। बात कर लेते हैं कि किस किस तरीके के प्रोडक्ट जो है आप silk में Export कर पा रहे हैं। तो silk के अंदर जो है हम डिफरेंट डिफरेंट तरीके के Export कर पा रहे हैं, लाइक silk के गारमेंट्स, कपड़े हम Export कर पा रहे हैं, रेडीमेड गारमेंट्स वगैरह, silk के मेडअप्स एंड एसेसरीज जैसे स्कार्फ्स वगैरह या स्टॉल वगैरह हम Export कर पा रहे हैं, silk फैब्रिक और उससे बनी साड़ियां वगैरह हम Export कर पा रहे हैं। उसके बाद silk से बने कारपेट जो कि 57 चैप्टर में आपका Export होता है तो वो भी आप कर पा रहे हैं। कुशन कवर जो है आप यहाँ पे Export कर पा रहे हैं। और अदर प्रोडक्ट की बात करें तो जैसे टाई हो गए silk से बने, या बेड कवर हो गए silk से बने बैग्स हो गए, प्लस silk से बने बैक कवर हो गए, ये सब आपके जो हैं ये प्रोडक्ट हैं जो silk से बनते हैं और डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज में Export किए जा रहे हैं। बात कर लेते हैं दोस्तों कि किन किन कंट्रीज में कितना Export हो रहा है, India का टोटल Export क्या कहता है। तो 2022 और 23 के अंदर जो India ने Export किया तो India ने कुल 276.84 मिलियन डॉलर का डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज के अंदर Export किया है silk और silk से बने प्रोडक्ट का। भारत जो है करीब करीब 30 से ज्यादा कंट्रीज के अंदर जो है silk प्रोडक्ट का Export करता है। उनमें से कुछ प्रीमियम इंपोर्टर कंट्रीज की बात करें तो सबसे पहले नंबर पे आता है आपका यूएसए, जो कि 68.47 मिलियन डॉलर का जो है हमसे इंपोर्ट करता है। उसके बाद आता है आपका यूएई, यूएई हमसे 54.69 मिलियन डॉलर का silk और silk से बने प्रोडक्ट का इंपोर्ट करता है। उसके बाद आता है चाइना, जो हमसे 21.56 मिलियन डॉलर का इंपोर्ट करता है। उसके बाद आता है आपका यूके, जो करीब करीब हमसे 19.88 मिलियन डॉलर का इंपोर्ट करता है। उसके बाद है ऑस्ट्रेलिया, 12.98 मिलियन डॉलर का हमसे इंपोर्ट कर रहा है। इटली जो है हमसे ईयरली 11.66 मिलियन डॉलर का इंपोर्ट कर रहा है। जर्मनी हमसे 10.21 मिलियन डॉलर का इंपोर्ट कर रहा है। उसके बाद फ्रांस हमसे 9.28 मिलियन डॉलर का इंपोर्ट कर रहा है। साथ में स्पेन है जो 7.63 और फॉलोड बाय कनाडा जो 3.76 मिलियन डॉलर का हमसे इंपोर्ट कर रहा है। तो ये तो थे टॉप 10 इंपोर्टर कंट्री जो कि मैंने बताया और उनका कितना मिलियन डॉलर का वो इंपोर्ट कर रहे हैं वो भी मैंने आपको बताया। आ, बाकी जो दूसरी कंट्रीज है जिनमें हम silk को Export कर पा रहे हैं वो है आपका Malaysia, Nepal, Japan, Singapore, Greece, Turkey, Bangladesh, South Africa, Belgium, Saudi Arabia और भूटान। और इसके अलावा भी काफी सारी कंट्रीज में हमारे यहां से silk और silk से बने प्रोडक्ट का Export किया जा रहा है। बात कर लेते हैं मेजर silk प्रोड्यूसिंग स्टेट की, जहां से आप silk प्रोडक्ट जो है परचेज कर सकते हैं या silk से बने प्रोडक्ट भी आप जो वहां से परचेज करके आगे Export कर सकते हैं। तो ऐसे टॉप फाइव जो है स्टेट जिनमें सबसे नंबर वन पे आता है आपका कर्नाटका, जो करीब करीब 8200 मैट्रिक टन का silk का प्रोडक्शन करता है ईयरली बेसिस पे। उसके बाद आपका आंध्र प्रदेश है, उसके बाद आसाम, वेस्ट बंगाल, झारखंड और तमिलनाडु जैसे राज्यों से आप silk और silk से बने प्रोडक्ट खरीद सकते हैं। तो इन राज्यों से आप हैं तो आप Export भी कर सकते हैं वहीं से, और अगर आप बाहर के राज्यों से हैं तो इन राज्यों से खरीद के आप Export कर पाते हैं। तो silk से बने डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट्स की कई सारी manufacturing unit different different state में, वहां से आप परचेज करें और उसके बाद उसको Export करें। तो silk को Export करना बहुत आसान है दोस्तों। इनिशियल लेवल पे थोड़ी बहुत जानकारी के साथ silk का Export किया जा सकता है। silk का Export आप एलसीएल मोड और एफसीएल मोड दोनों में कर सकते हैं, लेस देन कंटेनर लोड या फुल कंटेनर लोड में भी आप कर सकते हैं। जरूरी नहीं कि अगर साड़ी का अगर आप Export कर रहे हैं तो पूरा कंटेनर ही आपका जाने वाला है, 500 पीसेस, 200 पीसेस, 1000 पीसेस, तो कम इन्वेस्टमेंट के साथ भी इस प्रोडक्ट का Export बिजनेस जो है शुरू किया जा सकता है। तो silk को Export करने के लिए आपको थोड़ा बहुत silk की जानकारी होनी चाहिए, और अगर नहीं है तो थोड़ा सा इसकी जानकारी अपने सप्लायर से ले लें और उसके बाद जो है आप इस प्रोडक्ट के Export में आ सकते हैं। बात कर लेते हैं दोस्तों, अगर आप silk का Export करना चाह रहे हैं India से तो क्या-क्या डॉक्यूमेंट आपको बनाने रहेंगे। तो दोस्तों silk Export के लिए डॉक्यूमेंटेशन की बात करें तो सबसे पहले आपको एक जीएसटी सर्टिफिकेट ले लेना है।
उसके बाद आपको बैंक से एडी कोड लेटर लगेगा, साथ में आपको import export कोड इसमें बनाना रहेगा। Import export कोड के बाद आपको RCMC silk export promotion council का रजिस्ट्रेशन का मेंबरशिप सर्टिफिकेट आपको लगेगा। उसके बाद सिंपली आपको अगर कोई लैब रिपोर्ट, टेस्ट रिपोर्ट आपसे मांगी गई है तो वो आपको इसमें बना लेनी है। कुछ चीज़ों का आपको ध्यान रखना है क्योंकि इस चैप्टर के अंदर कुछ चीज़ें जो है रेस्ट्रिक्टेड कैटेगरी में भी आती है, तो कुछ प्रोडक्ट जो है रेस्ट्रिक्टेड भी है जिनका आपको एक्सपोर्ट नहीं करना है। जब आप ये सब डॉक्यूमेंट बना लेंगे उसके बाद बाकी डॉक्यूमेंट आपके ड्यूरिंग द शिपमेंट होते हैं। जैसे कि आपका इनिशियल लेवल पे अगर आप बायर से जब डील होती है तो आपको परचेजिंग ऑर्डर आता है, फिर आप परफॉर्मा इनवॉइस बनाते हैं, उसके बाद कमर्शियल इनवॉइस आपका बनता है, साथ में आपका शिपिंग बिल फाइल, फ्यूमिगेशन है, सर्टिफिकेट ऑफ ओरिजिन है, और उसके बाद बिल ऑफ लेडिंग या एयरवे बिल ऑफ लेडिंग आपका इसमें बन के आता है। तो इस तरीके से कुछ डॉक्यूमेंट रहेंगे दोस्तों जो आपको silk के या silk मेड प्रोडक्ट के एक्सपोर्ट के टाइम पे आपको बनाने रहेंगे। बात कर लेते हैं कंप्लीटली प्रोसीजर की कि अगर आप India से silk और silk से बने प्रोडक्ट का एक्सपोर्ट करना चाहते हैं तो किस तरीके से आप जो हैं इस प्रोडक्ट को एक्सपोर्ट करेंगे, इसका पूरा प्रोसीजर क्या है। तो इनिशियल लेवल पे दोस्तों सबसे पहले आपको अपना सोर्सिंग जो पॉइंट है वो डिसाइड करना है कि मुझे कहां से प्रोडक्ट खरीदना है और क्या प्रोडक्ट खरीदना है। जैसे silk के बहुत सारे प्रोडक्ट हैं, मैंने बताया आपको, साड़ियां भी होती है, स्कार्फ्स हैं, स्टॉल्स हैं, और ये बहुत अच्छे प्रचलन में है। स्कार्फ्स और स्टॉल्स का यूरोपियन कंट्रीज में बहुत अच्छी डिमांड है, तो आप चाहें तो वहां पर इनको एक्सपोर्ट कर सकते हैं। उसके बाद जो है आप प्रोडक्ट डिसाइड करेंगे, प्रोडक्ट के बाद मार्केट डिसाइड करेंगे, फर्म का नाम डिसाइड करेंगे कि किस नाम से आपको एक्सपोर्ट करना है, उस फर्म का रजिस्ट्रेशन कराएंगे, चाहे प्राइवेट लिमिटेड कंपनी बनाए, प्रोप्राइटर बनाए, एलएलपी बनाए या प्रोप्राइटरशिप में जनरली एक जीएसटी नंबर लेके आप काम करें। जब आप जीएसटी नंबर ले लेते हैं तो उससे आप बैंक में एक करंट अकाउंट ओपन कराते हैं। जहां पे आप करंट अकाउंट ओपन करेंगे वहां आपको पता होना चाहिए कि उनके पास एडी कोड लेटर आपको मिल सके। ऑथोराइज्ड डीलरशिप कोड आरबीआई के द्वारा दिया जाने वाला एक ऐसा कोड है जिसमें बैंकों को अधिकृत किया जाता है कि वो फॉरेन एक्सचेंज में लेन देन कर सकती है। तो अगर आपके बैंक को ऑथोराइज किया गया है आरबीआई के द्वारा फॉरेन एक्सचेंज में डील करने के लिए तो ही आप उसमें अकाउंट खुलाएं और उनसे जो है एडी कोड का लेटर आप ले लें। उसके बाद आपको import export कोड जो कि डीजीएफटी की वेबसाइट से आप अप्लाई कर सकते हैं वो आपको लेना रहेगा। Import export कोड के बाद silk export प्रमोशन काउंसिल्स का जो सर्टिफिकेट है वो आपको लेना है, आरसीएमसी। तो जितने भी डॉक्यूमेंट या रजिस्ट्रेशन रहते हैं वो आप हमारे द्वारा भी करा सकते हैं। स्क्रीन पर दिए नंबर पे हम आपके लिए वो डॉक्यूमेंट भी बना के दे सकते हैं। उसके बाद आपको आइस गेट मतलब पोर्ट रजिस्ट्रेशन या एडी कोड रजिस्ट्रेशन आपको कराना होता है। जब आप ICE gate, port registration, AD code registration कर लेते हैं सिंपली उसके बाद आपको जो है अपना सीएचए अपॉइंट करना है। कस्टम हाउस एजेंट आपको अपॉइंट करना होता है जिस भी एयरपोर्ट या सी पोर्ट से आप काम करते हैं। जब आप एक कस्टम हाउस एजेंट अपॉइंट कर लेंगे उसके बाद जो है आपको बायर फाइंडिंग का प्रोसेस चालू करना है। बायर फाइंडिंग के लिए भी हमने काफी वीडियो बनाए हुए हैं, आप हमारे चैनल पर जाके डिफरेंट जो बायर फाइंडिंग के वीडियोस हैं वो आप चेकआउट कर सकते हैं, जिससे आपको समझ में आए कि किस तरीके से इंटरनेशनल मार्केट में बायर फाइंड किया जाता है।
उसके बाद जब आप बायर फाइंड कर लेते हैं तो उसको अपनी प्राइस देते हैं। प्राइस देने के बाद आप उससे ऑर्डर आपको आता है। ऑर्डर आने के बाद आप उससे पेमेंट डलवाते हैं और उसके बाद मटेरियल की आप जो है डिस्पैचिंग करते हैं। जब मटेरियल डिस्पैच होता है आपका, उस टाइम पे आपका सी एच ए पोर्ट के ऊपर आपका कस्टम क्लियरेंस कराता है, डॉक्यूमेंट प्रिपेयर करता है, शिपिंग बिल वगैरह फाइल करता है, आपका कंटेनर पिकअप करता है, मटेरियल उसके अंदर भरता है, जो भी नेसेसरी डॉक्यूमेंट है, क्लियरेंस के टाइम पे जरूरत है, कस्टम क्लियरेंस कराना, ये सब कुछ सी एच ए करता है। उसके बाद वो मटेरियल को हैंड ओवर कर देता है टर्मिनल की ओर। टर्मिनल से आपका मटेरियल जो है शिप पे लोड हो जाता है और वो वहां से आगे डिपार्चर कर जाता है, या फिर बाय फ्लाइट जाना है तो वो भी आपका फ्लाइट में लोड करवा दिया जाता है और फ्लाइट से मटेरियल जो है डिस्पैच हो जाता है और बायर के यहाँ पहुंच जाता है। तो आपको यहाँ पे जितने भी एक्सपोर्ट के डॉक्यूमेंट बनते हैं ड्यूरिंग द शिपमेंट पोर्ट पे, वो सारे डॉक्यूमेंट कलेक्ट करके आपको बायर को कुरियर करने होते हैं। जब बायर के पास मटेरियल पहुंचता है तो बायर वो डॉक्यूमेंट दिखा के अपना मटेरियल जो है छुड़ा लेता है। तो इस तरीके से दोस्तों एक्सपोर्ट का ये पूरा प्रोसीजर कंप्लीट होता है। अगर आप सीखना चाहते हैं कंप्लीटली एक्सपोर्ट एंड इंपोर्ट, चाहे आप इंडिया से कोई भी प्रोडक्ट का एक्सपोर्ट करना चाहते हैं, आप लेना चाहते हैं एडवांस फ्रॉम द बायर्स, आप ढूंढना चाहते हैं जेन्युइन बायर, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारा सेवन डेज का ऑनलाइन ट्रेनिंग सेशन, जिसके अंदर मैं प्रैक्टिकली आपको दिखाता हूं, समझाता हूं, पढ़ाता हूं कि किस तरीके से आप इंटरनेशनल मार्केट के अंदर बायर फाइंडिंग कर पाएंगे। लाइव बायर फाइंडिंग करके आपको दिखाई जाती है, साथ में जो है आपका एडवांस पेमेंट कैसे लेना है उसके सिस्टम से आपको समझाया जाता है कि किस तरीके से आप बायर से एडवांस पेमेंट ले सकते हैं, बायर ढूंढने के तरीके क्या हैं, फॉरेन बायर से कैसे बात करनी है, कैसे मेल करना है, कैसे कॉन्टेक्ट करना है और कैसे ये पूरा प्रोसीजर काम करता है। साथ में आपको हमारा life time hand holding support भी जो है ट्रेनिंग के माध्यम से मिल जाता है। आप सेवन डेज की ऑनलाइन ट्रेनिंग घर पे बैठ के ज्वाइन कर सकते हैं या फिर आप थ्री डेज का ऑफलाइन ट्रेनिंग सेशन कोटा राजस्थान में भी आके ज्वाइन कर सकते हैं। आप ट्रेनिंग के बारे में अधिक जानकारी के लिए आप हमें स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। आप हमें फॉलो कर सकते हैं सोशल मीडिया पे, जिसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, जिसमें हम latest export import related update daily basis पे शेयर करते हैं। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.